हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं आज आपके साथ बच्चों का फेवरेट बहुत ही टेस्टी snacks बना रही हूँ। मैं यहाँ पे Bread pocket बना रही हूँ। इसमें मैं mayonnaise का बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं बिना mayonnaise के ये बना रही हूँ आज। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे वाइट सॉस बनाऊँगी। वाइट सॉस बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है और उसके अंदर मैं टू टीस्पून जितना घी ले रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। और वाइट सॉस बनाने के लिए मैं यहाँ पे टू टीस्पून जितना मैदे का यूज़ कर रही हूँ और इस घी के अंदर मैदे को हमें हल्का सा भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। हमें यहाँ फ्लेम को लो ही रखना है ताकि ये मैदा जले नहीं। अगर हाई फ्लेम रहेगा तो ये जल्दी से ये मैदा जल जाएगा। तो हमें इसे लो फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए इसे भुनना है। जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए तब इसके अंदर हम एकदम ठंडा दूध ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे फ्रिज का एकदम ठंडा चिल्ड दूध यूज़ कर रही हूँ ताकि इसमें किसी भी तरह का लम्स नहीं रहे। अगर आप इसे रूम टेम्परेचर पर या बॉयल मिल्क यूज़ करोगे तो इसमें मैदे में लम्स पड़ जाते हैं, गुठलियाँ बन जाती है। तो यहाँ पे मैंने ठंडे दूध को थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर ऐड किया है और इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि इसमें किसी भी तरह के लम्स नहीं रहे और इसे हमें एक स्मूथ सा बिना लम्स का एक बैटर तैयार करना है, एक सॉस तैयार करना है। तो मैंने इसमें कम से कम थोड़ा-थोड़ा करके दो ग्ला सॉरी डेढ़ ग्लास जितना मैंने इसमें दूध ऐड किया है और इसे मैं कंटिन्यू चलाते हुए इसे एक गाढ़ा थिक सा हमें सॉस बनाना है। और अब इसे मैं कंटिन्यू चलाते रहूँगी और साइड से भी इसे इस तरीके से निकालती रहूँगी इसके कॉर्नर्स ताकि ये ड्राई नहीं हो और इसके किसी भी तरह के लम्स नहीं रहे। और इसे भी मैं इसके अंदर मिक्स करती रहूँगी। और अब मैं फ्लेम को मैंने वापस बीच में मीडियम किया था और मैं इसे वापस स्लो कर रही हूँ। और अब इसके अंदर मैं टू टीस्पून जितना चिली फ्लेक्स और वन एंड हाफ टी स्पून जितना मैं मिक्स हर्ब ऐड कर रही हूँ और इसे मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स आपके घर में जितना स्पाइसी चाहिए आपको उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैं चीज़ ऐड करूँगी तो चीज़ में भी सॉल्ट रहता है, इसलिए हमें यहाँ पे सॉल्ट को कम ही यूज़ करना है। अब मैं इसके अंदर वन, वन कप जितना मैं इसमें सॉस ऐड कर रही हूँ और इस सॉस को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें यहाँ पे फ्लेम को लो ही रखना है ताकि एकदम गाढ़ा होके चिपके नहीं नीचे। और अब मैं इसके अंदर चीज़ स्लाइस ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे थ्री चीज़ स्लाइस डाल रही हूँ। आप यहाँ पे प्रोसेस चीज़ ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और ये मेरी भतीजी है, वो बार-बार मुझे बोल रही थी कि मुझे भी वीडियो में आना है, तो वो भी मेरे साथ आई है वीडियो में। वो बोल रही थी मैं आपकी हेल्प करते हुए आना चाहती, तो वो मेरी हेल्प कर रही है चीज़ डालने में इसमें।
मैंने तीनों चीज़ स्लाइस को यहाँ पे टुकड़े करके इस सॉस के अंदर डाल दिया है और हमें इसे, ये गर्म है तो ये बहुत ही जल्दी से मेल्ट भी हो जाएगा इसमें, तो हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि ये चिपके भी नहीं और ये हमने जो चीज़ स्लाइस डाली है वो भी मेल्ट हो जाए। ये मेरी भतीजी मेरी हेल्प कर रही है, देखो इसे मिलाने में। और अब ये चीज़ इसमें मेल्ट हो चुकी है, ये देखिए सॉस काफ़ी थिक हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर कुछ वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ। मैंने सबसे पहले मैंने बारीक कटा हुआ ये शिमला मिर्च लिया है और साथ में मैं थोड़े से मैंने स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लिया था, वो भी मैं ऐड कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप इसके अंदर प्याज या ऑलिव्स कुछ भी डालना चाहें तो वो भी आप डाल सकते हैं। इससे आपके ये Pizza pocket भी बन जाएंगे। मैं यहाँ पे सिर्फ शिमला मिर्च और कॉर्न डाल रही हूँ। आप यहाँ पे ऑनियन या आपको जो पसंद है वो वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसे थोड़ा सा और चीज़ी बनाने के लिए इसमें मैं मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है। और इसे मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर दूँगी इस सारे सॉस के अंदर। ये सॉस गर्म है तो ये चीज़ बहुत ही इजीली इसमें मेल्ट हो जाएगी। मैं बीच में थोड़ा सा फ्लेम को हाई कर रही हूँ जिससे जल्दी से मेल्ट हो जाए। और ये देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। देखिए मोज़रेला कितना अच्छे से ऐसे वो खिंचता है ना, जैसे हम पिज़्ज़ा खाते हैं तब चीज़ कैसे लंबी खिंचती है, उसी तरीके से इसमें ये देखिए धागे बन रहे हैं, रेसे बन रहे हैं इसके अंदर। और ये सॉस हमारा बनके तैयार हो, हो गया है। जैसे ही चीज़ मेल्ट हो जाए हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल देंगे, जिससे कि ये चीज़ एकदम नॉर्मल लैंग्वेज में कहते हैं ना एकदम चिड़ी सी हो जाती है, वो नहीं हो, इसलिए मैंने इसे अलग बर्तन में निकाल दिया है। इसे ठंडा कर लेंगे हम। और जब तक कि हमारा सॉस ठंडा होता है तब तक हम दूसरी प्रिपरेशन करेंगे। तो मैंने सॉस को साइड में रख दिया है ठंडा करने के लिए। और अब मैं ब्रेड ले रही हूँ यहाँ पे। मैंने ये बड़ा वाला ब्रेड यूज़ किया है, आप यहाँ पे मीडियम जो आप ब्रेड आपके पास अवेलेबल है वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ वाइट ब्रेड यूज़ किया है, आप यहाँ पे ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसके कॉर्नर्स को कट कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसके कॉर्नर्स इसमें नहीं चाहिए। और ये जो भी कॉर्नर्स मैं कट कर रही हूँ इसे मैं ब्रेड क्रम्स बनाने में यूज़ करूँगी। इसे मैं सारे ब्रेड से कट करके इसको मैं मिक्सी में पीस लूँगी, जिससे हमारे ब्रेड क्रम्स बन के तैयार हो जाएंगे। और इस तरीके से मैं ये सारी ब्रेड्स के कॉर्नर्स को कट कर लूँगी और इस ब्रेड के कॉर्नर्स को अभी साइड में रख लूँगी, बाद में इसका हम ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। तो मैंने जितने भी ब्रेड लिए हैं उन सारे इन सारी ब्रेड के कॉर्नर्स को मैं कट कर लूँगी। और ये जो ब्रेड क्रम्स ब्रेड के साइड में जो इसकी कॉर्नर्स बची हैं इसे मैं एक साइड में इकट्ठा करती रह रही हूँ कंटिन्यू। ये देखिए मैंने सारी ब्रेड के कॉर्नर्स को कट कर लिया है और जो हमारे ब्रेड की कॉर्नर्स बच गई हैं और साथ में मैंने जो स्टार्ट ऊपर और नीचे वाले जो ब्रेड रहती है पैकेट में वो भी मैंने लिया है। इसे भी मैं हाथ से तोड़ रही हूँ और इसे हम तोड़कर इसका ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। तो मेरी भाभी मेरी हेल्प कर रही थी, उन्हें मैंने ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए दे दिया है मिक्सी में उसे पीसने के लिए।
और जब तक वो ब्रेड क्रम्स बनाती हैं तब तक मैं यहाँ मैदे की स्लरी बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैंने टू टीस्पून जितना मैंने मैदा लिया है और उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसका एक थिक थिक बैटर बना लूँगी कि ताकि हमारे ये ब्रेड को कॉर्नर्स को, ब्रेड के कॉर्नर्स को हमें चिपकाने में यूज़ आएगा। तो मैंने ये मैदे से इसका एक गाढ़ा घोल बना लिया है। ये देखिए, इस तरीके का हमें गाढ़ा घोल चाहिए इस ब्रेड की कॉर्नर्स को चिपकाने के लिए। इसमें किसी भी तरह के लम्स नहीं होने चाहिए। और इस मैदे की स्लरी को मैं एक बार साइड में रख लूँगी और मैं फिर से एक स्लरी बनाऊँगी। उसके लिए मुझे मैदा और कॉर्नफ्लावर चाहिए। तो सबसे पहले मैंने एक बड़े बर्तन के अंदर फोर टीस्पून जितना मैंने मैदा लिया है और इसके अंदर थ्री टीस्पून जितना मैं कॉर्नफ्लावर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप यहाँ पे सिर्फ मैदे से भी ये स्लरी बना सकते हैं या फिर इसमें चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा स्वाद के अनुसार मैं नमक ऐड कर रही हूँ और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक पतला सा बैटर बना लेंगे। पहले जो मैंने मैदे का घोल बनाया था वो मैंने थोड़ा सा गाढ़ा रखा था और मैंने जो कॉर्नफ्लावर और मैदे का जो ये घोल बनाया है इसे मैं थोड़ा सा पतला रख रही हूँ, क्योंकि हमने जो ब्रेड के पॉकेट्स बनाए हैं वो हमें इसे डिप करना है इसके अंदर, तो ये ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा पतला रहना चाहिए। और साइड में मुझे मेरी भाभी ने ये ब्रेड क्रम्स भी बना के दे दिए हैं। अब हमने जो ब्रेड को रखा था कॉर्नर्स कट करके उसे लेंगे और इसे बेलन से हम इस तरीके से बेल कर फ्लैट कर देंगे, जिससे हमें पॉकेट बनाने में इजी रहे और उसकी कॉर्नर अच्छे से चिपक जाए। अगर हम इसे बेलेंगे नहीं तो वो कॉर्नर्स अच्छे से साइड में चिपकेंगे नहीं और वो टूट जाएँगे, क्रैक्स हो जाए, क्रैक आ जाते हैं उसमें। तो मैंने ये ब्रेड को फ्लैट कर दिया है और उसके अंदर हमने जो स्टफिंग बना के रखी थी वो मैंने रख दी है। और अब इसकी कॉर्नर्स को हम सील करने के लिए हमने जो मैदे का घोल बना के रखा था वो मैं इसकी कॉर्नर्स पे लगा लूँगी। और अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करके इसकी कॉर्नर को अच्छे से प्रेस करके सील कर देंगे, ताकि ये फ्राई करते समय ये इसका जो मसाला हमने जो बैटर अंदर भरा है, जो स्टफिंग की है, वो निकले नहीं। हमें इसे दबाकर अच्छे से सील करना है। अगर कोई कॉर्नर्स, कोई मुंह अगर खुला रह जाता है तो हमने जो घोल बना के रखा है उससे हम इसे सील कर देंगे। तो इस तरीके से हम ये सारे पॉकेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमें इसके अंदर स्टफिंग ओवर नहीं भरना है, सिर्फ वन टीस्पून जितना ही हमें स्टफिंग भरना है ताकि ये बाहर नहीं निकले। अगर ये बाहर निकल जाएगी तो हमारा सारा ऑयल ख़राब हो जाएगा और बाकी जो पॉकेट साथ में फ्राई कर रहे हैं वो भी ख़राब हो जाएंगे। तो हमें इसे केयरफुली थोड़ा सा अच्छे से सील करना है। अब इन पॉकेट्स को हमने जो घोल बना के रखा था मैदे का और कॉर्नफ्लावर का, उसके अंदर हम अच्छे से डिप कर देंगे। इसे जब ये अच्छे से घोल में डिप हो जाए, पूरा अच्छे से कोट हो जाए इस घोल में, तब इसके ऊपर हम ब्रेड क्रम्स को लगाएंगे। ब्रेड क्रम्स को हमें अच्छे से इसके ऊपर लगाना है ताकि इसका कोई भी अगर कोई मुंह अच्छे, कोई भी ब्रेड अच्छे से सील नहीं हुई है इसका कोई भी कॉर्नर्स, तो वो ब्रेड क्रम्स से सील हो जाए। और इसे ब्रेड क्रम्स से ये बहुत ही क्रिस्पी भी बनते हैं और इसमें अगर कोई भी हमारा अगर थोड़ा सा भी कहीं से ओपन रह गया है ब्रेड तो वो भी सील हो जाता है। तो इस तरीके से हम ब्रेड को अच्छे से कोट कर लेंगे इस घोल में और बाद में इस ब्रेड क्रम्ब से। आप चाहे तो यहाँ पे इसे, इस प्रोसेस को आप दो बार भी कर सकते हैं, जिससे ये और भी क्रिस्पी बनेंगे। मैं यहाँ एक ही बार इसे प्रोसेस को कर रही हूँ, एक ही बार इसे मैदे में और ब्रेड क्रम्स में कोट कर रही हूँ। साथ में मेरी भाभी भी हेल्प कर रही है मेरी। बच्चे कब से बोल रहे हैं कि जल्दी लेके आओ, जल्दी लेके आओ, तो हम दोनों इसे फटाफट से मिलकर बना रहे हैं। इस तरीके से मैंने ये सारे सारे पॉकेट्स को मैंने ब्रेड क्रम्स में कर लिए। ये देखिए सारे पॉकेट्स तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे एयर फ्राई भी कर सकते हैं। मेरे मायके में सरसों का ऑयल ही यूज़ करते हैं, तो मैं आज इन पॉकेट्स को सरसों के तेल में फ्राई कर रही हूँ। आप इसे रिफाइंड ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। सरसों के तेल को हमें एकदम गरम, जब तक इसे उसमें धुआं नहीं निकलना स्टार्ट हो जाए तब तक हम इसे गरम करेंगे और उसके बाद इसके अंदर एक एक करके ये पॉकेट्स डाल देंगे। और इन पॉकेट्स को तब तक हमें नहीं पलटना है जब तक कि ये एक तरफ से अच्छे से पक नहीं जाए और ये ऊपर नहीं आ जाए ऑयल के। जब ये एक तरफ से पक जाए हल्का, तभी हमें इसे पलटना है, नहीं तो हम इसे अगर कच्चा रहेगा, ये गीला रहेगा, थोड़ा सॉफ्ट रहता है ब्रेड, तो हम उसे छेड़ेंगे, उसे पलट लेंगे तो वो फटने का थोड़ा डर रहता है। तो हमें इसे एक तरफ से क्रिस्पी होने के बाद ही हमें इसे पलटना है। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर इसे पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। और ये देखिए Bread pockets अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, ये क्रिस्पी हो चुके हैं। ये देखिए इसका सरसों के तिल में भी बहुत ही अच्छा कलर आया है। मुझे लगा था पता नहीं इसका कलर कैसा आएगा, बट इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है इस सरसों के तेल में फ्राई करने से भी। और इस तरीके से मैं ये सारे पॉकेट्स को थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर फ्राई कर लूँगी। हमें पॉकेट्स को एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, चार से पाँच पॉकेट्स को ही हमें इसमें फ्राई करना है। ये देखिए हमारे पॉकेट्स बनके तैयार हो गए हैं। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बहुत ही चीज़ी है ये पॉकेट्स। इसे आप अपने पसंदीदा चटनी या केचप के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। मैं यहाँ केचप के साथ इसे सर्व कर सकती हूँ, आप mayonnaise भी इसके साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही चीज़ी से बने हैं। ये बहुत ही गर्म है अभी अंदर से, तो ये देखिए, ये पॉकेट्स अंदर से कितना अच्छे से फिल हुआ है। मैंने सिर्फ वन टीस्पून जितना ही स्टफिंग इसमें भरा था, फिर भी ये बहुत ही अच्छे से इसमें भरे हुए पॉकेट बने हैं। और ये मेरी भाभी बच्चों को सर्व कर रही है। बच्चे कब से वेट कर रहे थे कि ये कब बन के तैयार होंगे और ये बच्चों को और हम सबको बहुत ही पसंद आए हैं। एक बार आप भी इन छुट्टियों में अपने घर पर इन्हें बना के ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में भी बच्चों को और बड़ों को सबको ये बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.